तो चलिए सबसे पहले हम जानते हैं कि capacitor को किस तरह से रिप्रेजेंट किया जाता है। तो इसका जो लेटर होता है वो सी होता है। अगर कहीं पे सी लेटर आपको दिख जाए तो capacitor है, इस तरह से आप पहचान सकते हो, या तो इस तरह का सिंबल भी आप देख सकते हो, जैसे इस तरह का सिंबल हो सकता है, या कुछ इस तरह का सिंबल हो सकता है, या कुछ इस तरह का सिंबल भी हो सकता है। तो ये तीनों में से कोई भी सिंबल है तो उसे आप capacitor मान सकते हो। तो इस तरह का सिंबल में प्लस और माइनस का साइन नहीं है, लेकिन इस तरह का और इस तरह का जो सिंबल है उसमें प्लस और माइनस का सेपरेट पिन दिया गया है। तो इस तरह की capacitors को Polar capacitor बोलते हैं, जिसमें प्लस और माइनस अलग अलग दिया गया होता है, और इस तरह के capacitor को Non Polar capacitor बोलते हैं, जिसमें प्लस और माइनस का कोई इश्यू नहीं होता है। तो एक मोबाइल में Polar capacitor कौन सी है और Non Polar capacitor कौन सी है और उसका जो फंक्शन होता है वो क्या होता है, उस, उसकी डिटेल information हम इस वीडियो में लेने वाले हैं। तो सबसे पहले हम capacitor का जो वर्क होता है उसके बारे में जानते हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हो मैंने यहाँ पे एक capacitor बनाया हुआ है और इसको मैंने 3.7 वोल्ट डीसी जो बैटरी से सप्लाई होता है, यानी कि मोबाइल का जो बैटरी है वो 3.7 वोल्ट डीसी मोबाइल को, मोबाइल का जो बोर्ड है उसको सप्लाई कर रहा होता है। तो अगर किसी capacitor में हम 3.7 वोल्ट डीसी इन करते हैं तो उस capacitor से 0 वोल्ट डीसी आउट होगा, यानी कि ये जो capacitor है वो डीसी वोल्टेज को ब्लॉक कर देता है, डीसी को ये पास नहीं होने देता है। तो इसका जो मेन फंक्शन होता है वो डीसी को ब्लॉक करना होता है। तो एक capacitor क्या करता है, ब्लॉक डीसी वोल्टेज, यानी कि डीसी वोल्टेज को पूरी तरह से ब्लॉक कर देता है, जाने नहीं देता है। लेकिन अगर हम उसी capacitor में 3.7 वोल्ट एसी अगर इन करते हैं तो उस capacitor से 3.7 वोल्ट एसी आउट हो जाएगा, यानी कि पास एसी वोल्टेज। एक capacitor क्या करेगा, डीसी वोल्टेज को रोकेगा, लेकिन एक एसी वोल्टेज जब हम इसको देते हैं तो उसको ये पास कर देगा, यानी कि एक capacitor से डीसी वोल्टेज नहीं जा पाता है, लेकिन एक एसी वोल्टेज उससे उससे पास हो जाता है। तो दोस्तों इसका मतलब ये हुआ कि एक capacitor डीसी वोल्टेज को रोकता है और एक एसी वोल्टेज को जाने देता है। तो इस तरह का इसका जो वर्किंग होता है वो इस तरह का होता है। तो चलिए अब हम देखते हैं इसका कनेक्शन मोबाइल के बोर्ड में किस तरह से किया जाना चाहिए। तो दोस्तों मोबाइल के किसी भी पार्ट को हम वोल्टेज देने के लिए दो लाइनें यूज़ करते हैं, एक होता है प्लस लाइन और दूसरी होता है माइनस लाइन, यानी कि पॉजिटिव और निगेटिव लाइन। तो मानिए हम पॉजिटिव लाइन में capacitor को इस तरह से जोड़ देते हैं। इस तरह की कनेक्शन को सीरीज कनेक्शन कहते हैं। इसकी information मैंने पहले रजिस्टर वाली वीडियो में दे चुका हूं मैं, तो आप उस वीडियो को ज़रूर देखें अगर नहीं देखे हैं तो। तो सीरीज़ का मतलब हो जाता है कि एक ही लाइन में अगर कोई किसी सीरीज़ का मतलब हो जाता है एक ही लाइन में अगर किसी पार्ट का दोनों पिन कनेक्टेड है तो उसे हम सीरीज़ कहते हैं। तो आप देख सकते हैं capacitor का जो दोनों पिन है वो सिर्फ प्लस लाइन में ही कनेक्टेड है। तो इस तरह का कनेक्शन को हम सीरीज़ कनेक्शन कहते हैं। तो अगर capacitor को हम इस तरह से जोड़ते हैं तो तो ये क्या करेगा, जो बैटरी से 3.7 वोल्ट डीसी आ रहा है उसको ये जाने नहीं देगा। तो ये जो हमारा पार्ट है मोबाइल का वो काम नहीं करेगा। तो दोस्तों capacitor को हम इस तरह से नहीं जोड़ सकते अगर हमें डीसी वोल्टेज को सप्लाई करना है। कहीं पे अगर हमें डीसी वोल्टेज सेंड करना है तो capacitor को हम इस तरह से नहीं जोड़ सकते। दोस्तों इसीलिए मोबाइल के बोर्ड में आप जब भी देखोगे तो capacitor का जो कनेक्शन होता है इस तरह से नहीं होता है। तो ये हमारे लिए रॉन्ग कनेक्शन हो जाता है अगर हम डीसी वोल्टेज को सप्लाई करना चाह रहे हैं। लेकिन अगर हमें एसी वोल्टेज देना होता तो ये बिल्कुल राइट कनेक्शन होता। तो अगर कहीं पे एसी वोल्टेज या कोई सिग्नल, जो सिग्नल आता है मोबाइल में वो भी कुछ ऐसी तरह। तो दोस्तों मोबाइल में जो सिग्नल आ रहा होता है, नेटवर्क सिग्नल या किसी तरह का भी सिग्नल जो मोबाइल में आता है तो वो उसका फॉर्मेशन कुछ एसी का तरह होता है, मतलब इस तरह का वेव की तरह होता है सिग्नल का फॉर्मेशन। तो अगर वेव हम दे रहे हैं तो capacitor को हम इस तरह से जोड़ सकते हैं और ये capacitor क्या करेगा, इस वेव को आराम से पास कर देगा। यहाँ से जो आने वाला वेव है या सिग्नल है तो वो capacitor होते हुए इस तरह इस साइड में आराम से पास हो जाएगा। लेकिन अगर वेव को पास करना है तो हमें इस तरह का capacitor का कनेक्शन क्यों करना होता है कि सभी वेव को एक capacitor पास नहीं कर पाता है। इसका भी कुछ रेंज होता है, मतलब किस रेंज को वेव को पास करना है और किस रेंज को वेव को ब्लॉक करना है। तो उस फंक्शन के लिए capacitor का यूज़ इस तरह से सीरीज में किया जाता है। तो, तो दोस्तों मोबाइल का जो सिग्नल लाइन होता है उसमें आपको इस तरह से कनेक्शन आपको दिख जाएगा। लेकिन अगर आप मोबाइल के बोर्ड में या मोबाइल के किसी पार्ट को अगर आप वोल्टेज सप्लाई करना चाह रहे हो तो इस तरह का कनेक्शन आपका क्या हो जाता है, रॉन्ग हो जाता है। तो, तो अगर हमें वोल्टेज लाइन में capacitor का यूज़ करना है तो उसके लिए हम कुछ इस तरह से capacitor को कनेक्शन कर सकते हैं। तो इस तरह की कनेक्शन को पैरेलल कहते हैं, क्योंकि पैरेलल का मतलब हो जाता है प्लस और माइनस, यानी कि दो लाइनों के बीच में अगर कोई पार्ट को जोड़ा जाता है तो उसे पैरेलली कनेक्टेड बोला जाता है। तो आप देख सकते हो capacitor का जो कनेक्शन है एक प्लस लाइन के साथ है और दूसरा जो इसका कनेक्शन है वो माइनस लाइन के साथ है। तो इस तरह से कनेक्शन करने पर ये जो capacitor है वो पैरेलली कनेक्टेड हो जाता है। इस तरह से कनेक्शन करने पर जब हम 3.7 वोल्ट डीसी बैटरी से सप्लाई करेंगे तो क्या होगा, वो 3.7 वोल्ट डीसी पहले capacitor से इधर पास होने के लिए ट्राई करेगा, लेकिन capacitor क्या करेगा, डीसी को तो पास नहीं होने देगा, इसीलिए वो वोल्टेज इधर नहीं आके सीधे पार्ट की तरफ चला जाएगा और पार्ट बिल्कुल काम करने लगेगा। तो दोस्तों आप कह सकते हो कि एक capacitor नहीं होता फिर भी तो वोल्टेज इधर जाता और ये पार्ट काम करता, तो एक capacitor रखने से फ़ायदा क्या हुआ, क्या हमें बेनिफिट मिला है capacitor रखने से। इसका जो बेनिफिट है वो अगर मानिए इस डीसी में कुछ एसी का परसेंटेज मिला हुआ है तो एसी को एक capacitor क्या कर देता, यहीं से पास कर देता। तो इस तो डीसी में मिक्स होने वाला जो एसी है वो capacitor से होते हुए माइनस में चला जाता और इस साइड में जो डीसी आता वो क्या हो जाता, प्योर डीसी हो जाता। तो प्योर डीसी अगर हम किसी मोबाइल के पार्ट को या डीसी से चलने वाले डिवाइस को देते हैं तो उसका लाइफ क्या होता है, लॉन्गर होता है और उसका जो परफॉर्मेंस है वो भी बेहतर हो जाता है। तो इसीलिए आप जब भी, भी किसी भी मोबाइल या किसी भी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस में देखोगे तो जो capacitor का मोस्टली कनेक्शन होता है वो पैरेलली इस तरह से किया जाता है और इसका जो मेन फंक्शन होता है वो एसी को आउट करना होता है, जो एसी डीसी में मिक्स होके रहता है। तो दोस्तों आप कहोगे कि जो डीसी है उसमें एसी कहाँ से आएगा? तो दोस्तों आपको पता ही होगा ये जो डीसी है वो कहाँ से आ रहा है, मोबाइल का जो बैटरी होता है वहाँ से आता है। और मोबाइल की बैटरी में डीसी कहाँ से आता है, चार्जर से आता है। और चार्जर में कहाँ से आता है, एसी में आता है। तो दोस्तों ये डीसी जो हम मोबाइल के लिए यूज़ कर रहे हैं वो एसी से बना हुआ है। तो एसी से डीसी बनाने का काम कौन करता है, चार्जर। तो चार्जर का इफिशियंसी हंड्रेड परसेंट नहीं होता है या कोई भी मशीन का जो काम करने का कैपेसिटी होता है वो हंड्रेड परसेंट नहीं होता है। तो दोस्तों किसी भी मशीन का जो कैपेसिटी है वो हंड्रेड परसेंट नहीं होता काम करने का, इसीलिए मानिए नाइन्टी एट, तो मानिए जो हमारा चार्जर है वो बहुत ही बढ़िया हुआ तो वो नाइन्टी एट परसेंट तक काम कर सकता है। तो इसमें फिर भी टू टू परसेंट जो एसी का कंटेंट है वो होने का चांसेस रहता है। तो इसीलिए जो चार्जर डीसी सप्लाई बैटरी को देता है वो हंड्रेड परसेंट डीसी नहीं होता है, उसमें कुछ एसी का परसेंटेज भी मिला होता है और वही एसी हमारे मोबाइल को सप्लाई हो जाता है। तो उस एसी को हमें फ़िल्टर करना होता है, इसीलिए हम capacitor का यूज़ करके उस एसी को फ़िल्टर कर सकते हैं और हमारे जो डीसी है जो हमें मोबाइल को पार्ट को सप्लाई करना है उसे हम प्योर बना सकते हैं। तो दोस्तों इसीलिए हर एक मोबाइल के पार्ट में जिसमें डीसी सप्लाई देने वाला जो लाइन होता है उसमें बहुत सारे capacitor आपको इस तरह से कनेक्टेड आपको दिख, दिखने को मिल जाएगा। तो इसका जो मेन फंक्शन होता है वो एसी को फिल्टर करना होता है और इसके अलावा एक कुछ और भी काम करता है, यानी कि मानिए ये डीसी को यहाँ यहाँ से पास होने नहीं देगा, डीसी को इस तरह आने नहीं देगा, लेकिन इसका जो प्लेट होता है capacitor के अंदर उसके अंदर एक कुछ डीसी को स्टोर कर लेता है, यानी कि कुछ डीसी यहाँ पे स्टोर होके यहाँ पे कलेक्ट हो जाएगा। तो उस डीसी को ये क्या करेगा, उस डीसी को ये यू खुद ही यूज़ नहीं करता है। उस डीसी को क्या करेगा, अगर मानिए यहाँ से जो आने वाला डीसी है वो समटाइम्स बैटरी लो होने पर या किसी कारण अगर ये डीसी कम हो जाता है तो ये डीसी जो यहाँ पे स्टोर हुआ है वो डीसी क्या हो जाएगा, इधर सप्लाई हो जाएगा। क्योंकि मोबाइल का जो पार्ट है उसे बैलेंस वोल्टेज चाहिए, तो उस वोल्टेज को बैलेंस करने का काम भी इसमें जो स्टोर डीसी है वो डीसी करता है। तो दोस्तों इस तरह से किसी भी मोबाइल के अंदर जो capacitor है उसका बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल होता है। तो दोस्तों मोबाइल का किसी एक पार्ट को हम जब वोल्टेज सप्लाई देते हैं तो उसके अंदर सिर्फ एक ही capacitor नहीं होकर एक से ज़्यादा भी capacitor यहाँ पे हो सकता है। तो जितने ज़्यादा capacitor है उतना वोल्टेज प्योर होने का चांसेस है और इसका जो वोल्टेज कहीं पे अगर डाउन होता है तो उसको बैलेंस करने का काम भी ये capacitor करता है, जिससे मोबाइल का जो लाइफ है वो हाई हो जाता है, यानी कि मोबाइल का जो वर्किंग है वो परफॉर्मेंस वो बढ़िया हो जाता है। तो दोस्तों इसीलिए हर एक वोल्टेज लाइन में आपको इस तरह से capacitor, बहुत सारे capacitor कनेक्टेड मिल जाएगा। और capacitor का जो मेन रोल हो गया वो वोल्टेज को फिल्टर करना है, मतलब फिल्टर एसी वोल्टेज यानी कि एसी वोल्टेज को फिल्टर करना जो डीसी के साथ मिक्स होकर रहता है। और फिर स्टोर फ्यू डीसी वोल्टेज, यानी कि कुछ डीसी वोल्टेज को स्टोर करना और फिर जो डीसी वोल्टेज स्टोर करता है उसको जब पार्ट को ज़रूरत हो तब उसको सप्लाई करके पार्ट को बैलेंस वोल्टेज प्रोवाइड करना। तो दोस्तों इस तरह से capacitor का एक मोबाइल के बोर्ड के अंदर बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल होता है और, और ये मोबाइल को बैलेंस वोल्टेज देने के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। तो दोस्तों आप देख सकते हो यहाँ पे एक आईसी है, मोबाइल के अंदर एक आईसी है और उससे उसके साथ आप देख सकते हो जो लाइनें हैं यहाँ पे वी इन वी आउट सभी में आप देख सकते हो जो capacitor है वो पैरेलली कनेक्टेड है। आप एक capacitor का एक सिरा आप देख सकते हो प्लस लाइन से जुड़ा हुआ है और दूसरा सिरा ग्राउंडेड है और बीच में एक capacitor है और इसका वैल्यू भी आप देख सकते हो, यानी कि ये टेन वोल्ट का capacitor है और इसका जो कैपेसिटी है वन माइक्रोफैराड है। तो दोस्तों ये जो 140 लिखा हुआ है वो इसका नंबर है, उस वो नंबर्स को आपको काउंट नहीं करना है। Capacitor का डिफरेंट capacitor के लिए डिफरेंट नंबर यूज़ किया जाता है और ये इसका capacitor का जो है और ये जो है वो capacitor का वैल्यू है और ये capacitor का वर्किंग वोल्ट है, मतलब ये capacitor टेन वोल्ट तक काम कर सकता है। तो ये वर्किंग वोल्टेज का मतलब होता है ये capacitor का जो मतलब वर्किंग कैपेसिटी है वो टेन वोल्ट, मतलब दस वोल्ट से अगर ज़्यादा के लाइन में हम capacitor को यूज़ करते हैं तो डैमेज होगा, लेकिन दस वोल्ट से बिलो के लाइन में अगर capacitor को यूज़ करते हैं तो प्रॉपरली काम करेगा। और इस capacitor को देखिए, इसका नंबर है 141 और इसका कैपेसिटी सेम है और इसका वोल्टेज भी सेम है, मतलब दोनों capacitor मतलब दोनों capacitor का जो कैपेसिटी है ऑलमोस्ट सेम है, इसका नंबर सिर्फ डिफरेंट है, मतलब इसके जगह पर आप इसको डाल सकते हो या इसको जगह पर इसको आप आराम से डाल सकते हो। तो capacitor इस तरह से आप देख सकते हो पैरेलली कनेक्टेड है और यहाँ पे भी देखिए, यहाँ पे भी पैरेलली कनेक्टेड है। मोस्टली जो capacitor का कनेक्शन होता है पैरेलली होता है, आप देख सकते हो यहाँ पे भी पैरेलली, यहाँ पे भी पैरेलली। और चलिए हर एक लाइन में आपको इस तरह से capacitor एक दो या बहुत सारे capacitor आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे भी देख सकते हो capacitor पैरेलली कनेक्टेड है। और चलिए यहाँ पे देखते हैं इस लाइन में आपको यहाँ पे दिख जाएगा, यहाँ पे भी रजिस्टर capacitor पैरेलली है, यहाँ पे भी capacitor जो है पैरेलली है। और हर एक लाइन में हर एक कनेक्टर, हर एक आईसी, हर एक पार्ट के साथ आपको इस तरह से capacitor का जो पैरेलल कनेक्शन है वो देखने को मिल जाएगा। तो आप दोस्तों आप देखिए यहाँ पे हर एक लाइन में एक एक capacitor इस तरह से पैरेलली कनेक्टेड है। तो दोस्तों मोस्टली जो capacitor का कनेक्शन होता है वो पैरेलली होता है, लेकिन समटाइम्स आपको अगर नेटवर्क सेक्शन कहीं पे है तो उसमें आपको capacitor सीरीज में कनेक्टेड भी मिल जाएगा, लेकिन मोस्टली 95% कनेक्शन आपका जो capacitor का कनेक्शन है वो आपको पैरेलल ही देखने को मिलेगा। और मोबाइल का जो नेटवर्क सेक्शन होता है, ब्लूटूथ सेक्शन होता है, वाईफाई सेक्शन होता है, उस तरह की जो एंटीना से आने वाली जो सिग्नल होता है उसको फिल्टर करने के लिए capacitor को सीरीज में भी कनेक्ट किया गया होता है। तो, तो दोस्तों मोस्टली जो capacitor है वो बोर्ड में, मोबाइल के बोर्ड में या कोई भी मोबाइल नहीं, सिर्फ मोबाइल ही नहीं, Laptop, कंप्यूटर और जो भी टीवी सीवी जो भी जितने भी इलेक्ट्रॉनिक्स डिवाइस होता है उस सभी में आपको capacitor का जो कनेक्शन है मोस्टली इस तरह का होता है, जिसे हम पैरेलल कनेक्शन कहते हैं। तो दोस्तों capacitor के काम और यूज के बाद अब हम जानते हैं capacitor के कुछ वैल्यू के बारे में, यानी कि capacitor का। तो दोस्तों capacitor का जो वैल्यू होता है उसे capacitance बोला जाता है। जैसे रजिस्टर की वैल्यू, जैसे रजिस्टर के वैल्यू को हम रेजिस्टेंस कहते हैं, उसी तरह capacitor का जो वैल्यू होता है उसे capacitance बोला जाता है। तो capacitance का मतलब हो गया capacitor to store DC voltage, यानी कि जो जितने वोल्टेज एक capacitor स्टोर कर सकता है उस वैल्यू को हम capacitance कहते हैं। तो मोस्टली जो capacitor वोल्टेज स्टोर करता है वो एक वोल्ट से बहुत ही कम वोल्टेज होता है, इसीलिए जो capacitor का capacitance है वो बहुत ही कम होता है। और जो capacitance है उसका यूनिट फेराड होता है, यानी कि capacitor का जो वैल्यू है उसे हम फेराड यूनिट में मेजर करते हैं। और रजिस्टर का जो वैल्यू होता है उसे हम रेजिस्टेंस कहते हैं और उसे हम ohm O H M ohm unit में मेजर करते हैं। तो दोस्तों इसका यूनिट फेराड हो गया capacitance का, और और ये एक से बहुत ही लो होता है, इसीलिए ये मतलब जो फेराड होता है वो लेस देन वन होता है। तो ये लेस देन वन को हम क्या कहते हैं, अगर एक से एक से थाउजेंड टाइम्स लेस कोई चीज़ है तो उसे हम मिली कहते हैं, और मिली से भी अगर थाउजेंड टाइम्स लेस है तो उसे माइक्रो कहते हैं, और माइक्रो को इस तरह की सिंबल से हम डिनोट कर, करते हैं, और इस तरह का जो सिंबल है उसे हम म्यू कहते हैं। तो इस तरह का सिंबल का जो नाम है वो हो गया म्यू, म्यू बोला जाता है इसको। और उससे म्यू से भी यानी कि माइक्रो से भी अगर थाउजेंड टाइम्स लेस अगर कोई वैल्यू है तो उसे नैनो बोला जाता है और उसे एन स्मॉल एन से डिनोट किया जाता है, और नैनो से भी अगर कोई छोटा यूनिट है तो उसे पीको बोला जाता है। तो दोस्तों एक capacitor का वैल्यू मतलब एक से बहुत ही ज़्यादा कम होता है, इसीलिए इसका जो वैल्यू है उसे मिली, माइक्रो, नैनो, पीको इस तरह की यूनिट में मेजर किया जाता है। तो चलिए हम जानते हैं एक माइक्रो का मतलब क्या हो जाता है। तो मानिए एक capacitor का एक फेराड से अगर कोई वैल्यू थाउजेंड टाइम्स लेस है, एक फेराड से हज़ार गुना अगर कोई छोटा सा यूनिट है तो उसे हम क्या कहते हैं, मिली फेराड कह सकते हैं। और मिली फेराड से भी अगर थाउजेंड टाइम्स लेस है तो उसे हम माइक्रो फेराड कह सकते हैं, और माइक्रो से भी अगर थाउजेंड टाइम्स लेस है तो उसे हम नैनो फेराड कह सकते हैं, और नैनो से भी अगर थाउजेंड टाइम्स लेस है तो उसे हम पिको फेराड कह सकते हैं। तो जो बोर्ड में बहुत छोटे छोटे capacitors होता है उसका जो वैल्यू होता है वो पिको फेराड में होता है मोस्टली, और जो बड़े capacitor होता है उसका जो वैल्यू होता है वो माइक्रो फेराड में होता है। मतलब capacitor का जो वोल्टेज स्टोर करने का कैपेसिटी है वो बहुत ही कम होता है, इसीलिए capacitance का जो यूनिट है वो बहुत ही छोटी छोटी यूनिट होता है। तो दोस्तों जो तो दोस्तों मोबाइल में के बोर्ड में ज़्यादातर जो capacitor यूज होता है उसका कैपेसिटी पिको फेराड में होता है, इसीलिए आपको मतलब समटाइम्स पिको पीएफ capacitors इस तरह से भी बोला जाता है। मोबाइल में जो छोटे छोटे capacitors यूज होता है उसे पीएफ capacitors भी बोला जाता है। तो पीएफ capacitors बोलने का जो मेन कारण, मेन जो रीज़न है वो है पीएफ, मतलब इसका जो कैपेसिटी है वो बहुत ही छोटा पीएफ में होता है, इसीलिए इसको पीएफ capacitor भी बोला जाता है।
तो दोस्तों ये सभी capacitor का जो मेजर करने का यूनिट हो गया। तो उसके बाद चलिए अब हम जानते हैं टाइप ऑफ capacitor, मतलब मोबाइल के बोर्ड में कितने टाइप का capacitor यूज होता है। तो मोस्टली मोबाइल का जो बोर्ड है उसमें थ्री टाइप का capacitor होता है, लेकिन मेन जो टाइप होता है वो सिर्फ टू होता है। यानी कि टू का मतलब हो गया एक को, एक टाइप को हम Polar capacitor कहते हैं और दूसरे टाइप को Non Polar capacitor कहते हैं। और जो तीसरा टाइप होता है उसे Array Capacitor कहते हैं। तो एरे भी एक नॉन पोलर का ही टाइप है, तो इसीलिए मैं वो उस टाइप को मेंशन नहीं किया हूँ यहाँ। तो Polar capacitor किसे कहते हैं, मतलब Polar capacitor आपको इस तरह से देखने को मिल जाएगा, यानी कि एक capacitor जिसके बॉडी कुछ बड़े साइज का होता है और इसका बॉडी का कलर किस तरह का हो सकता है, ब्लैक, येलो, ऑरेंज का ये बॉडी हो सकता है। और एक साइड में आपको इस तरह का एक स्ट्रिप यानी कि एक लाइन सा आपको देखने को मिल जाएगा और ये लाइन का कलर होता है व्हाइट या ब्राउन। तो चलिए मैं आपको एक मोबाइल के बोर्ड में capacitor दिखा देता हूँ, मतलब Polar capacitor कौन सा है। तो आप देख सकते हो यहाँ पे येलो कलर का एक capacitor देख सकते हो, यहाँ पे एक येलो कलर, कलर का capacitor यहाँ पे आप देख सकते हो और इसका जो बॉडी है वो पूरे येलो कलर का है और इसके साइड में आप देख सकते हो एक ब्राउन सा मार्क यहाँ पे दिया गया है। तो एक capacitor को हम Polar capacitor कह सकते हैं। तो Polar capacitor का जो काउंट है बोर्ड में आप देख सकते हो बहुत ही कम है, मतलब Polar capacitor आपको सिर्फ इस बोर्ड में एक ही देखने को मिला, मिला मतलब इस बोर्ड में आप सिर्फ एक ही capacitor पोलर देख सकते हो। चलिए मैं आपको एक और बोर्ड दिखाता हूँ, मतलब इस बोर्ड में Polar capacitor है ही नहीं, आप देख सकते हो यहाँ पे Polar capacitor का यूज़ नहीं किया गया है। तो दोस्तों मोस्टली जो मोबाइल का बोर्ड होता है उसमें Polar capacitor बहुत ही कम है, यानी कि एक दो नंबर मतलब एक दो पीस ही यूज़ किया जाता है। लेकिन अगर आप Laptop या कंप्यूटर का बोर्ड अगर देखोगे तो उसमें उसमें आपको Polar capacitor बहुत सारे नंबर में भी देखने को मिल जाएगा। जैसे आप देख सकते हो यहाँ पे ये सब भी Polar capacitor है, मतलब इसका कलर कैसा है, ब्लैक, मतलब ब्लैक इसका बॉडी। जैसे मोबाइल में येलो कलर वाला जो येलो कलर का बॉडी वाले capacitor Polar capacitor use हुआ था, लेकिन आप देख सकते हो Laptop में पूरे बॉडी इसका कलर ब्लैक है और यहाँ पे आप व्हाइट मार्क यहाँ पे देख सकते हो। तो जिस साइड में मार्क बनाया गया होता है वो होता है पॉजिटिव साइड और जो अदर साइड होता है वो होता है नेगेटिव साइड। मतलब Capacitor का एक प्लस पिन है और एक क्या है माइनस पिन है। तो इस capacitor को अगर आपको रिप्लेस करना हो तो इसका पोजीशन सेम होना चाहिए, मतलब इसको इधर घुमा के आप नहीं डाल सकते, उल्टा अगर डालोगे तो ये capacitor काम नहीं करेगा और इसमें फिर से फॉल्ट आने का चांसेस रहेगा। तो इस तरह के capacitor को Polar capacitor कहते हैं और इसका प्लस और माइनस पिन सेपरेट होता है। तो इसको रिप्लेस करते वक्त आपको ध्यान रखना है कि इसका प्लस और माइनस पिन उल्टा ना हो जाए। तो दोस्तों Laptop के बोर्ड में आप देख सकते हो यहाँ पे एक ऑरेंज कलर का भी capacitor यहाँ पे देख सकते हो, ये भी Polar capacitor है और इसका एक प्लस पिन आप इस साइड में देख सकते हो, एक ब्राउन सा लाइन इस साइड में बनाया गया है। तो ये लाइन वाले जो पिन है ये प्लस हो गया और ये पिन क्या हो गया, माइनस हो गया। अगर आपको प्लस माइनस सेपरेट करने में कोई दिक्कत आ रहा हो तो उसको आप multimeter से चेक करके भी फाइंड कर सकते हो। तो चलिए मैं आपको multimeter से भी दिखा देता हूँ। मतलब इसको आप बीप रेंज में सेट कर ले multimeter को, और बीप रेंज में सेट करने के बाद आपको क्या करना है, ग्राउंड के साथ टेस्ट करना है। तो ग्राउंड के साथ टेस्ट करने पर इसका जो नेगेटिव पिन है उसमें बीप आएगा और जो पॉजिटिव पिन है उसमें बीप नहीं आएगा। तो चलिए मैं इसको एक ग्राउंड पे रख देता हूँ और फिर इसको चेक करता हूँ यहाँ पे। तो दोस्तों आप देख सकते हो capacitor का जो ए इंड है इसमें बीप का साउंड आ रहा है, और मतलब ये जो पिन है वो पॉजिटिव पिन है और ये जो पिन है वो नेगेटिव पिन है। तो इस तरह से अगर कहीं पे प्लस और माइनस पिन सेपरेट करने में आपको दिक्कत हो रहा है तो आप ग्राउंड के साथ चेक करके इसका कौन सा पिन प्लस और कौन सा पिन माइनस है ये आप आइडेंटिफाई कर सकते हो। तो दोस्तों इस तरह से जिस capacitor में प्लस और माइनस पिन सेपरेट होता है तो उस तरह की capacitor को हम Polar capacitor कहते हैं। और पोलर के अलावा एक और capacitor मोबाइल में यूज होता है जिसे हम Non Polar capacitor कहते हैं। तो Non Polar capacitor क्या हो जाता है, ये इससे साइज में बहुत छोटा होता है और इसके दोनों साइड में आप देख सकते हो मेटल का इस तरह से कैप बनाया गया होता है और इसका जो बॉडी कलर होता है वो होता है ब्राउन। लेकिन मोस्टली जो इसका बॉडी कलर ब्राउन होता है, लेकिन ब्राउन के अलावा आपको येलो, वाइट और ग्रे इस तरह का कलर भी आपको देखने को मिल जाएगा Non Polar capacitor में। लेकिन एक क्या होता है, ब्लैक कलर में नहीं आता है Non Polar capacitor. मतलब इसी तरह का अगर ब्लैक कलर में आपको दिख जाए कोई पार्ट तो वो capacitor नहीं होता है। तो चलिए देखते हैं एक मोबाइल में Polar capacitor कौन सा है, सॉरी चलिए देखते हैं मोबाइल में Non Polar capacitor कौन सा है। तो दोस्तों आप देख सकते हो इस मोबाइल के बोर्ड में बड़े बड़े जो पार्ट है यहाँ पे, और इसके दोनों साइड में आप मेटल देख सकते हो और इसका जो बॉडी है वो ग्रे कलर का है और बहुत सारे ग्रे कलर ब्राउन कलर का इस तरह का पार्ट्स आप देख सकते हो यहाँ पे। तो ये सब भी जो पार्ट है ये छोटे छोटे पार्ट भी है, आप देख सकते हो। मतलब ब्लैक के अलावा आपको जितने भी पार्ट आपको यहाँ पे दिखने को मिलेगा सभी आपको, आप सभी को आप Non Polar capacitor मान सकते हो। तो Non Polar capacitor का जो नंबर है वो बहुत ही ज़्यादा, मतलब सेवेंटी टू एट्टी परसेंट जो कंपोनेंट मोबाइल का बोर्ड में यूज किया गया होता है वो सभी Non Polar capacitor होता है। दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे वाइट कलर में भी, वाइट कलर में भी यहाँ पे capacitor डाला गया है। तो ये वाइट कलर capacitor हो गया और ये सभी जो ब्राउन कलर का है वो सभी Non Polar capacitor हो गया ब्राउन कलर में। और चलिए मैं एक और बोर्ड में आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ पे भी आप देख सकते हो बहुत सारे capacitor आपको नॉन पोलर यहाँ पे देखने को मिल रहा है। तो एक पोलर है, बाकी जितने भी capacitor होता है, जितने भी लाइन में capacitor लगा होता है तो सभी Non Polar capacitor होता है। तो और दोस्तों एक इस तरह का capacitor भी होता है, जैसे आप देख सकते हो चार Non Polar capacitor को कंबाइन करके यहाँ पे लगाया गया है। तो इस तरह की capacitor को Array Capacitor या नेटवर्क capacitor भी बोला जाता है। मतलब ये नॉन पोलर ही है लेकिन कंबाइन करके यूज किया गया है। मतलब एक ही जगह पे दो या दो से ज़्यादा capacitor का कहीं पे ज़रूरत होता है तो उस उस जगह पे आप इस तरह का capacitor डाल सकते हो। तो इस तरह के capacitor को नॉन पोलर भी बोला जाता है, या तो आप इसको एरे या नेटवर्क capacitor भी बोल सकते हो।
तो दोस्तों इस तरह से जो मोबाइल के बोर्ड में capacitor पोलर और Non Polar, और इसको भी अगर काउंट करो तो इसको Array Capacitor या नेटवर्क capacitor भी कह सकते हो। तो दोस्तों इस तरह से आपको मोबाइल के बोर्ड में यूज होने वाले capacitor का नॉलेज हो गया होगा। तो चलिए मैं कुछ और दिखा देता हूँ आपको capacitor. यहाँ पे देख सकते हो एक Laptop का बोर्ड है और इसमें भी आपको देख सकते हो कितने बड़े बड़े capacitor यहाँ पे यूज हो रहा है। तो ये सभी जो capacitor है वो Non Polar capacitor है ये सभी, और ये जो capacitor है वो Polar capacitor है। तो देख सकते हो आप Non Polar capacitor का जो नंबर होता है किसी भी बोर्ड में सबसे ज़्यादा नंबर, सबसे ज़्यादा यूज होने वाला जो capacitor होता है वो Non Polar capacitor ही यूज होता है। तो दोस्तों तो जो चीज़ सबसे ज़्यादा बोर्ड में यूज होता है उसमें फॉल्ट आने का चांसेस भी ज़्यादा रहता है। तो ज़्यादा करके मोबाइल में जो फॉल्ट आता है वो capacitor में ही ज़्यादा करके फॉल्ट आने का चांसेस रहता है। तो दोस्तों इससे पहले वाली वीडियो में मैंने आपको बताया था कि एक capacitor का जो वैल्यू होता है उसे हम capacitance कहते हैं और capacitance को फेराड में मेजर किया जाता है। तो अब मैं आपको multimeter दिखाता हूँ और multimeter में जो फेराड होता है capacitor का वैल्यू जिसे हम फेराड में मेजर करते हैं, तो उसको मेजर करने के लिए यहाँ पे कोई रेंज नहीं है। आप देख सकते हो यहाँ पे मतलब ये एम्पियर का रेंज है और ये भी डीसी एम्पियर का रेंज है, और यहाँ पे आप देख सकते हो एसी वोल्टेज का रेंज है, और ये जो वोल्ट है ये ऑफ का पोजीशन हो गया, और ये डीसी वोल्टेज का रेंज है, और ये ओम का रेंज है, और यहाँ पे कंटिन्यूटी मोड है। तो फेराड कहीं पे लिखा हुआ नहीं है, तो हम एक नॉर्मल multimeter से जो capacitor का वैल्यू होता है उसको मेजर नहीं कर सकते। तो दोस्तों किस तरह से हम इस capacitor को चेक कर सकते हैं एक नॉर्मल multimeter use करके, तो इसके लिए हमें क्या करना होगा, multimeter को बीप रेंज में रखना होगा। बीप रेंज या इसे कंटिन्यूटी रेंज भी बोला जाता है। तो कंटिन्यूटी रेंज में रख के हम capacitor का किस चीज़ को चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों इस कंटिन्यूटी मोड में रख के हम capacitor का वैल्यू को फाइंड तो नहीं कर सकते, लेकिन capacitor में कोई फॉल्ट है या नहीं है उसका आइडेंटिफिकेशन ज़रूर कर सकते हैं। मतलब capacitor में शॉर्टिंग है या capacitor हाफ शॉर्टिंग या लीकेज है या capacitor बिल्कुल सही है, इसका पता हम कर सकते हैं कंटिन्यूटी मोड में multimeter को सेट करके। तो इसीलिए हम जब भी capacitor को चेक करते हैं तो हम कंटिन्यूटी रेंज में multimeter को सेट करते हैं, लेकिन इससे हमें capacitor का वैल्यू का ज्ञान नहीं होता है, वैल्यू कितना है उसका पता हम नहीं कर सकते। उसके लिए हमें स्पेशल टाइप का multimeter जिसे स्मार्ट ट्वीजर भी बोला जाता है या स्पेशल multimeter भी हम यूज कर सकते हैं जिसमें capacitor का रेंज हो। तो वो चेक करना भी उतना ज़रूरी नहीं है मोबाइल रिपेयरिंग के लिए। अगर हमारे पास नॉर्मल multimeter है तो इसका यूज़ करके भी हम एक capacitor का जो फॉल्ट है या ओके है इसका हम पता कर सकते हैं। तो चलिए हम जानते हैं capacitor को किस तरह से चेक करना है। तो इसको चेक करने के लिए हमें सबसे पहले क्या करना होगा, हम अपने multimeter को कंटिन्यूटी रेंज में सेट करना होगा और फिर इसका जो दो इंड है उसमें हमें रख के चेक करना होगा। तो चलिए मैं multimeter को आप देख सकते हो मैंने कंटिन्यूटी रेंज में सेट करके रखा हुआ है। तो मैंने multimeter को कंटिन्यूटी रेंज में रखा हुआ है दोस्तों, आप देख सकते हो। और चलिए मैं इस capacitor को चेक करता हूँ। तो चेक करने चेक करने के लिए आपको क्या करना है, इसका इसका जो दो इंड होता है उसमें आपको इस तरह से टच करना है। मतलब capacitor का जो पॉजिटिव और नेगेटिव पिन है या मतलब दोनों साइड में जो पिन है उसमें हमें इस तरह से टच करके इसका चेक करना है। तो इस, तो चलिए मैं इसको चेक करता हूँ यहाँ पे रख के। तो दोस्तों capacitor को चेक करने पर आप देख सकते हैं यहाँ पे 316 का वैल्यू शो कर रहा है। तो इसका मतलब ये जो capacitor है बिल्कुल सही है। तो किस तरह से हम capacitor को चेक कर सकते हैं, तो इसके लिए अगर हम capacitor को चेक कर रहे हैं तो हमारा जो वैल्यू है वो कितना आना चाहिए पहले वो हम जान लेते हैं। तो अगर हम capacitor को multimeter use करके चेक कर रहे हैं तो इसका वैल्यू अगर 150 से लेके 900 के बीच शो कर रहा है तो इस capacitor को हम बिल्कुल ओके मानेंगे। और अगर इसका वैल्यू लेस देन 100 आ रहा है, मतलब 100 से नीचे अगर वैल्यू आ रहा है तो उस केस में हम इस capacitor को लीकेज या उसे हम हाफ शॉर्ट भी कहते हैं, हाफ शॉर्ट इस तरह से हम कंसीडर कर सकते हैं। मतलब हाफ शॉर्ट का मतलब होता है कि जो capacitor है वो हाफ, मतलब उसमें हाफ प्रॉब्लम है, मतलब वो काम भी करेगा और वोल्टेज को ड्रॉप भी करेगा। लेकिन capacitor को चेक करने पर अगर multimeter बीप शो कर रहा है तो उसको हम फुल शॉर्ट मान सकते हैं। और फुल शॉर्ट अगर किसी capacitor में फुल शॉर्टिंग का फॉल्ट है तो capacitor बिल्कुल काम नहीं, मतलब वो capacitor बिल्कुल फॉल्टी है और उसको बोर्ड से निकालने या उसको रिप्लेस करने पर ही बोर्ड सही हो सकता है। तो इस तरह से हम multimeter का यूज़ करके अगर किसी capacitor को चेक करते हैं तो हमारा जो वैल्यू है, अगर हमें सही capacitor को चेक करते हैं तो हमारा जो वैल्यू है वो मतलब 150 से लेके 900 के बीच में आना चाहिए और 900 से समटाइम्स ज़्यादा भी वैल्यू हो सकता है। तो दोस्तों इसको चेक करने करते वक्त आपको क्या करना है, इसका जो पिन है multimeter का, वो पिन को आपको इस साइड में, जैसे यहाँ पे इस तरह से अगर मैं चेक करता हूँ तो बीप दे रहा है। तो ये बीप देने का जो रीज़न है वो इसमें टच होकर दे रहा है, क्योंकि ये जो पिन्स होता है, ये जो मेटल का जो मतलब यहाँ पे आप देख रहे हो घेरा है सभी माइनस होता है। तो आपको चेक करने के जब भी आप किसी पार्ट को चेक करते हो तो सिर्फ उसमें टच करें, कहीं और पे टच नहीं करे। तो यहाँ पे टच करने से देख सकते हो आप इसका जो वैल्यू है, इसको सीधा रख के चेक करने पर आप देख सकते हो इसका जो वैल्यू है 316 के करीब आ रहा है। तो इस तरह से अगर वैल्यू आ रहा है तो ये जो capacitor है उसको आप बिल्कुल ओके मान सकते हो। तो दोस्तों आप इसको एक साइड से वैल्यू अगर नहीं आए तो आपको आप इस दूसरे साइड से भी चेक कर सकते हो। तो दोस्तों दूसरे साइड पर चेक करने पर ये वैल्यू नहीं भी दे सकता है, मतलब किसी भी एक साइड से आपको ये capacitor क्या करेगा, वैल्यू शो करेगा। तो वैल्यू अगर शो कर रहा है किसी भी साइड से तो capacitor को आप ओके मान सकते हो। लेकिन अगर कोई वैल्यू नहीं दे रहा है, लेकिन अगर ये मतलब वैल्यू बिल्कुल लोअर दे रहा है या बीप का साउंड दे रहा है तो capacitor को आप फॉल्टी मान सकते हो। तो दोस्तों चलिए मैं आपको कुछ और capacitor चेक करके दिखा देता हूँ। जैसे यहाँ पे भी आप देख सकते हो Non Polar capacitor यहाँ पे लगा हुआ है, तो इसको मैं चेक करता हूँ। तो चेक करने पर आप देख सकते हो जो वैल्यू है वो 930 के करीब आ रहा है। तो मतलब ये भी capacitor क्या है, बिल्कुल सही है।
लेकिन दोस्तों अगर capacitor को आप चेक कर रहे हो तो इसका जो प्रॉपर चेकिंग प्रोसेस होता है वो बोर्ड से निकाल के चेक करना होता है, मतलब इसको बोर्ड से निकाल के आप बाहर रख के चेक करना होता है। लेकिन पहले आप बोर्ड में इस तरह से चेक कर ले, अगर बोर्ड में सही वैल्यू दिखा रहा है तो उसको निकालने की कोई ज़रूरत नहीं है। लेकिन कोई capacitor अगर आपको चेक करते वक्त, बोर्ड में चेक करते वक्त कोई यहाँ पे बीप दे रहा है तो उस capacitor को क्या करना है, आपको बाहर निकाल लेना है, मतलब इसको बाहर निकाल के रख लेना है और नीचे और नीचे आपको उस तरह से चेक करना है। और नीचे चेक करने पर अगर उसमें बीप नहीं आ रहा है तो capacitor ठीक है, आपको बोर्ड में दूसरा कोई फॉल्ट होने का चांसेस भी हो सकता है। तो capacitor अगर बोर्ड में रख, मतलब तो दोस्तों अगर बोर्ड में रख के capacitor को चेक करने पर बीप आ रहा है तो आप उसको हंड्रेड परसेंट फॉल्टी नहीं मान सकते, मतलब उसको बोर्ड से बाहर निकाल के भी आपको एक बार चेक करना जरूरी होता है। तो बोर्ड से बाहर निकाल के चेक करने पर अगर capacitor में कोई बीप नहीं आ रहा है तो capacitor को आप बिल्कुल ओके मान सकते हो। दोस्तों चलिए मैं आपको Laptop के बोर्ड में कुछ और capacitor चेक करके दिखा देता हूँ। तो दोस्तों देख सकते हो आप, ये जो capacitor है वो क्या कर रहा है, बीप दे रहा है और बीप के साथ इसका जो वैल्यू है सेवनटीन दे रहा है। तो ये इसका मतलब ये जो capacitor है वो लीकेज है। तो दोस्तों इसका वैल्यू अगर बीप के साथ जीरो आता तो इसको हम फुली शॉर्ट मान सकते थे, लेकिन अभी ये क्या कर रहा है, बीप के साथ मतलब कुछ वैल्यू भी दे रहा है। तो इस तरह के capacitor को लीकेज हम कह सकते हैं। और लीकेज जो capacitor होता है वो काम कर रहा होता है, लेकिन उसमें कोई फॉल्ट यानी कि हीटिंग का इश्यू हो सकता है। बैटरी जल्दी ख़त्म हो जाने का अगर इश्यू है तो उस तरह वो जो बैटरी का जो लाइन होता है उसमें इस तरह का capacitor कहीं पे हो सकता है। तो इस तरह के capacitor को क्या करना है, आपको इस तरह के capacitor को बाहर निकाल लेना है और बाहर निकाल के उसको चेक करना है। तो बाहर निकालने के बाद भी अगर वो बीप दे रहा है या लो वैल्यू दिखा रहा है तो उसको आपको रिप्लेस कर देना है। और रिप्लेस करते वक्त आप सेम साइज़ या तो इस तरह के capacitor में कुछ वैल्यू भी लिखा होता है बॉडी के ऊपर, आप देख सकते हो कुछ वैल्यू इस तरह से लिखा गया होता है, तो उसी मुताबिक आपको नए capacitor डाल देना है या दूसरे बोर्ड से आप निकाल के डाल सकते हो। तो दोस्तों इस तरह से हम किसी भी capacitor को चेक कर सकते हैं मोबाइल के बोर्ड या कंप्यूटर Laptop किसी बोर्ड के अंदर जो capacitor यूज होता है, पोलर Non Polar array सभी को हम इसी तरह से चेक करके उसमें फॉल्ट है या नहीं है उसको हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर कोई capacitor फॉल्टी है तो उसका सॉल्यूशन किस तरह से करना है तो उसके बारे में भी थोड़ी नॉलेज हम ले लेते हैं। तो इसका सॉल्यूशन के लिए आपको क्या करना है, मतलब जो capacitor है वो ज़्यादा करके क्या पैरेलली जोड़ा गया होता है, तो उसको आप सिर्फ निकाल देने से भी काम चलेगा, क्योंकि निकालने के बाद क्या होगा, जो capacitor है वो हट जाएगा तो फिल्टर का काम नहीं होगा। लेकिन दोस्तों अगर मानिए capacitor अगर फॉल्टी हो गया है तो क्या करेगा, यहाँ से जो वोल्टेज आएगा उसको ये सभी वोल्टेज को इस तरह से माइनस में सेंड कर देगा, और माइनस में सेंड करने पर इधर क्या होगा, जीरो वोल्टेज यहाँ पे जाएगा इस पार्ट को, और ये पार्ट क्या होगा, काम करना छोड़ देगा। तो आप क्या कर सकते हो, इसको निकाल सकते हो। इसको निकालने के बाद, इसको हटाने के बाद क्या होगा, ये लाइन ओपन हो जाएगा और जो जितने भी वोल्टेज ये सेंड करेगा बैटरी वो सभी मोबाइल के पार्ट को चला जाएगा, तो मोबाइल का पार्ट अच्छी तरह से काम करने लगेगा। लेकिन ये capacitor जो फिल्टर कर रहा था वो फिल्टर नहीं हो पाएगा। तो इसका जो सोल्यूशन है capacitor को आप सिर्फ इसको निकाल देने से, यानी इसको आप अगर रिमूव कर देते हो तो भी इसका जो सोल्यूशन है वो हो जाएगा।
लेकिन ये जो वोल्टेज का बैलेंसिंग कर रहा था और जो एसी का फ़िल्टर कर रहा था, ये जो capacitor वो नहीं हो पाएगा। तो इस कंडीशन में क्या होगा, आपका मोबाइल का लाइफ कम हो जाएगा या समटाइम्स आपका मोबाइल मतलब चल, चलते चलते अपने आप बंद होने का इश्यू भी आ सकता है। कभी भी capacitor का फॉल्ट आता है तो अगर बड़े साइज़ का capacitor है तो आप उसको रिप्लेस करें, मतलब उसी साइज़ का नए capacitor किसी और बोर्ड से निकाल के आपको डाल देना है। लेकिन अगर छोटा है, बहुत ही छोटा capacitor है तो उसको आप निकाल के सिर्फ रिमूव करके छोड़ दोगे तभी भी ये काम करने लगेगा। तो मोस्टली जो टेक्नीशियन है वो यही काम करते हैं, यानी कि जो capacitor है उसे निकाल देते हैं बोर्ड से और जो पार्ट है वो काम करने लगता है और मोबाइल ओके हो जाता है, लेकिन उसका लाइफ जो है वो घट जाता है। तो अगर आप प्रॉपर सोल्यूशन चाहते हो एक capacitor फॉल्ट का तो आपको क्या करना है, रिप्लेस करना है। और रिप्लेस करते वक्त आपको इसका जो वैल्यू है वो फाइंड नहीं होता है, उसका वैल्यू फाइंड करना मुश्किल होता है। इसीलिए आपको क्या करना है, सेम साइज़ का capacitor किसी और बोर्ड से सेम साइज़ का capacitor निकाल के आपको उसके पोजीशन पे डाल देना है। तो सेम साइज़ का capacitor डालने से आपका ये जो फॉल्ट है वो सॉल्व हो जाएगा, वो लगभग आपका 99% सोल्यूशन होगा, यानी कि वो लगभग आपको जैसे निकालने से बेहतर सोल्यूशन होगा। आप मतलब दूसरा capacitor अगर रिप्लेस कर देते हो तो वो आपको बेहतर सोल्यूशन उससे माना जाएगा। लेकिन समटाइम्स दोस्तों capacitor मतलब इस तरह से सीरीज़ में भी डाला गया होता है, तो अगर capacitor सीरीज़ में है तो उसको आपको क्या करना है, इस तरह की capacitor को आपको जंपर कर देना है, या तो आप रिप्लेस कर सकते हो, नहीं तो इसको जंपर कर सकते हो। तो दोस्तों आपको किस तरह से फाइंड करना है capacitor सीरीज़ में या पैरेलल में, तो चलिए मैं वो भी आपको दिखा देता हूँ। मतलब capacitor को सीरीज़ पैरेलल फाइंड करने के लिए इससे पहले वाली वीडियो में मैंने रजिस्टर का सीरीज़ पैरेलल मतलब किस तरह से फाइंड करना है वो मैंने आपको बताया था। मैं capacitor का भी सीरीज़ और पैरेलल निकालने का प्रोसेस भी वो सेम ही होता है। तो इस एक पिन को हम ग्राउंड कर लेते हैं और जो दूसरा पिन है उसे हम क्या करना है, capacitor का जो एंड है चेक करना है। तो इस तरह से चेक करने पर अगर बीप आ रहा है तो पैरेलल ही है, तो एक साइड में कहीं पे बीप आएगा। तो देख सकते हो जितने भी capacitor है मोस्टली पैरेलल ही है, किसी एक साइड में आपको बीप जरूर देगा ये। तो ये जितने भी capacitor है यहाँ पे सभी पैरेलल ही है, लेकिन अगर किसी साइड में बीप नहीं दे रहा है कोई capacitor, मतलब बोथ साइड में बीप नहीं दे रहा है capacitor, तो उसको आप सीरीज मान सकते हो। तो मोस्टली जो capacitor होता है पैरेलल ही होता है, लेकिन समटाइम्स आपको जो नेटवर्क सेक्शन होता है, जैसे आप देख सकते हो यहाँ पे, यहाँ पे capacitor है जिसमें किसी साइड में बीप नहीं आ रहा है। आप देख सकते हो यहाँ पे इस साइड में भी बीप नहीं है और इस साइड में भी बीप नहीं दे रहा है। तो ये जो capacitor है वो सीरीज है। तो इस तरह का अगर कोई capacitor आपको मिलता है तो इसको आपको क्या कर देना है, मतलब इसको निकाल के इसका जो दोनों इंड इस तरह से दिखेगा तो इसमें आपको इस तरह से तार जोड़ देना है। तो जंपर कर सकते हो, लेकिन इसका ये जो capacitor है इसको चाहो तो आप निकाल सकते हो या इसी साइज का दूसरे किसी बोर्ड से निकाल के इसके जगह पे डाल सकते हो। तो दोस्तों यही है सोल्यूशन। किसी बोर्ड में capacitor फॉल्ट आ जाता है और उसका कनेक्शन किस तरह से आइडेंटिफाई करना है और उसमें फॉल्ट आता है तो उसको किस तरह से चेक करना है और किस तरह से रिपेयर करना है। तो दोस्तों, तो दोस्तों आपको मोबाइल के बोर्ड में यूज होने वाले capacitor से जुड़ी सारी इन्फॉर्मेशन हो गई होगी। तो दोस्तों अगर ये वीडियो आपके लिए यूजफुल हुई हो, अगर आपको पसंद आई तो लाइक करें और वीडियो से जुड़ी कोई बातें आप पूछना चाहते हैं तो कमेंट करें। तो हमारे चैनल को पहली बार देख रहे हैं, नए हैं हमारे चैनल पर तो सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब के साथ बेल आइकन को जरूर दबाएं। तो thanks for watching, bye for now, see you in next video.